अगर बेटा इसमें वाइब्रेशन ही रहेगी तो ये मशीन काहे की बनी है? या खुद नाप के देखिए अभी कितना इसका गहराई है और वाइब्रेशन देखिए, एक हाथ से लड़का चला रहा है और आपको कहीं पर भी वाइब्रेशन नहीं दिखाई देगी।
बिल्कुल बिल्कुल रोकिए इसको, एक मिनट रोकिए।
और
ये तो कल्टीवेटर वाली जगह की हमने बात करी, लेकिन एक्चुअल में ताकत टर्बो की और आपके अटैचमेंट की इंजन की यहाँ पर पता चलेगी। तो यहाँ पर चलाकर और दिखाइए कि यहाँ पर
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ब्लेड लगा हुआ और ये जड़ों को बाहर करते हुए चले जा रहा है और एक भी जो जड़ है वो नीचे नहीं बचती, सारी की सारी जड़ें बाहर आ जाती हैं। हमने इसमें दो खाने दे रखे हैं, एक में गेहूं डाला है और एक में खाद डाला है।
बिल्कुल सही तरीके बिल्कुल।
उस छह पाइप यहाँ पे लगी है, आपको एक एक दाना गिरता नजर आएगा, डी ए पी का भी और गेहूं का भी।
दोस्तों अगर हम power tiller या फिर power weeder की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं raja enterprises या फिर s raja का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, लेकिन s raja के नाम से मिलते जुलते मार्केट में काफ़ी प्रोडक्ट आ गए हैं। तो ओरिजिनल चीज़ को कैसे पहचानें, तो इसके लिए हम s raja bhai से ही आपकी बात करवाते हैं। तो चलिए इनसे जानते हैं। भाई साहब सबसे पहले तो ये बताइए कि असली राजा कौन है power weeder का और ओरिजिनल प्रोडक्ट को कैसे पहचानें।
भाई साहब इसके बारे में मैं बताता हूँ, ये कंपनी सालों से चली आ रही है, तैंतीस वर्षों में।
हम्म
तो यहाँ पे कई लोग कार्य करते थे, यहाँ पे कंपनियां छोड़ के लोग चले जाते हैं और सात आठ महीने में नई कंपनियां बना के हमारे जैसे ही नाम रख के बाजार में बेच देते हैं और उस पर स्टिकर लगा के फोटो लगा के दिखाते हैं जो मेरा बन गया मेरा बन गया।
हम्म बिल्कुल।
पर असली ताकत और असली चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा हमारे हर एक प्रोडक्ट के ऊपर। जैसे ये जो हमारा है आर एक सौ ग्यारह पौने आठ एच पी का, ये टर्बो इटालियन डीलक्स मॉडल का ये हमारा दिया गया है।
ठीक है
हमारा यहाँ पे कहीं पर भी आपको टर्बो इटालियन पौने आठ एच पी का स्टिकर नहीं मिलेगा।
ठीक है
सबसे पहले यहाँ कंपनी का प्लेट मिलेगा जो कि ओरिजिनल प्लेट कंपनी का ब्रांडेड है और s raja की रजिस्ट्री के साथ मिलेगा।
ठीक, बिल्कुल।
उसके बाद यहाँ पे जो खुदा हुआ है s raja, वो टूल बॉक्स तक मिलेगा आपको।
ठीक है,
यहाँ के जो मगराड है यहाँ तक इस पे s raja प्रॉपर लिखा रहेगा।
बिल्कुल।
उसके बाद जो हम इंजन देते हैं, इंजन पे लिख के देते हैं इटालियन टर्बो पौने आठ एच पी सीरियल नंबर और कंपनी का वार कोड ये प्रॉपर इस पे लिखा रहता है, ताकि किसान भाई को पहचानने में पूरी आसानी रहे कि वो डुप्लीकेट ले रहा है या ओरिजिनल ले रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
यहां तक कि इसका जो गियर है इस पे भी s raja पूरा खुदा रहेगा, अंदर की गहराई तक इम्पोज रहेगा। इसको मिटाने की अगर कोई कोशिश करेगा तो ये मिट नहीं पाएगा।
यहाँ पर power weeder की एक एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो टायर यहाँ पर साइज काफ़ी अच्छा, हाथी के पैर जैसे टायर यहाँ पर आप देख सकते हो, चलने में काफ़ी ईजी रहेगा। अगला टायर भी जो पूरा सिस्टमिक तरीके से यहाँ पर पूरा सिस्टम फिट किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर इसका जो एयर क्लीनर है ये भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी प्रकार से है। और इसके अलावा साइलेंसर वगैरह यहाँ पर है और ये पूरा कर्व के आकार का है, जो कि अगर हम हैंडल की बात करें तो पूरे का पूरा आपको चलाने में आसानी रहेगी। तो एक एक चीज़ काफ़ी अच्छी प्रकार से मेंटेन की गई है किसान की सुविधा को ध्यान में रखकर, जो कि इसको संपूर्ण power weeder बनाती है। यहाँ पर अगर हम बात करें भाई साहब टर्बो का क्या सिस्टम है, इटालियन वगैरह टर्बो है, ये है वो है, तो ये क्या सीन रहता है इसमें?
आपने चार पांच चीजें इसमें दिखाई हैं।
हम्म
सबसे पहले आपने दिखाया ये हाथी के टायर जैसा ये पूरा बड़ा टायर, हाथी जैसा टायर नहीं होगा तो मशीन में पावर नहीं होगी, अगर कोई भी पीछे अटैचमेंट लगाते हैं तो वो चल नहीं पाएगी।
हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
उसके बाद बात की आपने एयर क्लीनर की।
हम्म
एयर क्लीनर इस प्रकार से बनाया गया है कि इसमें कोई भी मिट्टी धूल चला जाए तो इंजन अंदर से खराब नहीं होगा।
ठीक है।
आपने बात की इसके कर्व की।
हम्म
कर्व का सिर्फ मतलब ये है कि कोई भी किसान भाई इसे चलाता है, दिन रात चलाए, वो थक ना पाए।
हम्म
कई क्या करते हैं, यहाँ पे कोई इस प्रकार से कोई एंगल लगा देते हैं, एक छोटा सा कुछ भी स्प्रिंग लगा देते हैं, तो यहाँ पे हम लगा के किसान को हम गलतफहमी में नहीं रखेंगे।
बिल्कुल।
हमारा काम है इसको पूरा बड़े आकार में कर्व देके इसके हैंडल की तकनीक को अच्छे तरीके से करना और गियर को आसानी से ऑपरेट करवाना। जब ये काम करे तो ये वाइब्रेशन ना कर सके।
बिल्कुल।
अंत में आपने बोला है टर्बो और इटालियन सीरीज क्या है।
बिल्कुल।
टर्बो और इटालियन सीरीज का मतलब ही ये है कि इंजन जो है वो खपत ईंधन की बहुत ही कम करे और चलने में वो पूरी शक्ति दे।
बिल्कुल।
और किसान भाई अगर सारा दिन काम करता है तो ये इंजन में गर्माहट महसूस ना हो, इसके अंदर एयर कूल्ड सिस्टम इस प्रकार से लगा हो, ब्लोअर इस प्रकार का लगा हो कि उसको टर्बो जैसी शक्ति प्रदान करके पूरा दिन काम करे मेरा किसान भाई, तो इस मशीन पे थकावट महसूस ना हो और इंजन गर्म ना हो पाए और पूरा दिन मशीन चले और ईंधन बिल्कुल कम से कम ले।
बिल्कुल।
और यही है आर एक सौ ग्यारह डीलक्स नया मॉडल जो कि Raja enterprises S Raja brand company ने आपके सामने निकाला।
ठीक है, तो अब इसके साथ में सभी अटैचमेंट लगाकर हम यहाँ पर चला कर दिखाएंगे आपके सामने।
बिल्कुल काले बेटा आओ और तुरंत डेमो के लिए लेके चलो। बोलोगे रुको।
रोकना एक बार, रोकना बंद करना, इसको रोकना एक बार। ये थोड़ा स्लो चलता है, तो क्या इससे ज़्यादा स्पीड होती है इसकी?
अरे बेटा ज्यादा स्पीड क्या है, किसान को दोनों प्रकार से चलाना होता है, धीरे भी चलाना होता है और तेज भी चलाना होता है। पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, सिर्फ पहली बार में अभी यहाँ पे रोटावेटर गुजारा गया है और हर प्रकार से जो जड़ें हैं वो बाहर आ गई हैं, क्योंकि मिट्टी का काम क्या होता है इस रोटावेटर को पहले ऊपर की मिट्टी नीचे करना और नीचे की मिट्टी ऊपर करना।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल।
इसी प्रकार उपजाऊ मिट्टी में सही फसल उगता है। अब आपने स्पीड की बात की है, स्पीडें इसमें बहुत है। अब हमको दूसरा गियर लगा के दिखाएंगे और इसकी शक्ति का जो सही आर एक सौ ग्यारह डीलक्स मॉडल का शक्ति है वो अभी आपको दिखाएंगे। बेटा चलाइए और इसका दूसरा गियर लगाइएगा।
तो ये देखिए फिलहाल जो ये टिलर है ये दूसरे गियर में चल रहा है और यहाँ पर फर्स्ट टाइम में ये जो खरपतवार को किस प्रकार से निकाला है ये आप देख सकते हो, और पीछे जमीन कितनी फोली कर रहा है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ साथ के साथ में। तो ये पूरे के पूरे खरपतवार का सफाया और इतनी जो पीछे ताकत जो आपको देख सकते हो मिट्टी किस प्रकार से भुरभुरी हो रही है। और यहाँ पर अगर मैं आपको गहराई दिखाता हूँ एक बार, तो ये देखिए पहली बार में इतनी गहराई यहाँ पर है और सेकंड टाइम यहाँ पर हम लेकर गए थे तो बिल्कुल पूरी तरह से ट्रैक्टर की तरह यहाँ पर जो मिट्टी में पूरी खरपतवार को मिला दिया इसने। यहाँ पर वाइब्रेशन आपको बिल्कुल ही नहीं दिखाई देगी। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप गहराई देख सकते हो, दूसरी बार यहाँ पर रोटावेटर है तो गहराई बिल्कुल यहाँ पर ज्यादा हो गई है और पूरी तरह से मिट्टी को भुरभुरा कर दिया फिलहाल।
अगर बेटा इसमें वाइब्रेशन ही रहेगी तो ये मशीन काहे की बनी।
बिल्कुल
इसी को आर एक सौ ग्यारह डीलक्स मॉडल बोलते हैं। और गहराई आप खुद नाप के देखिए अभी कितना इसका गहराई है। और वाइब्रेशन देखिए, एक हाथ से लड़का चला रहा है और आपको कहीं पर भी वाइब्रेशन नहीं दिखाई देगी।
बिल्कुल
और मिट्टी जड़ से निकाल के ऊपर फेंकता, जो रोटावेटर ऊपर से निकाले उसे ही हम रोटावेटर बोल सकते हैं, नहीं तो उसे हम रोटावेटर नहीं बोल सकते।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जहां पर हमने रोटावेटर चलाया था वहीं पे कल्टीवेटर चला चला रहे हैं पांच फालियों वाला। तो ये तो कल्टीवेटर वाली जगह पर हम चला रहे हैं, काफी अच्छा यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हो। लेकिन एक मिनट रोकिए इसको, एक मिनट रोकिए। ये तो कल्टीवेटर वाली जगह की हमने बात करी, लेकिन एक्चुअल में ताकत टर्बो की और आपके अटैचमेंट की इंजन की यहाँ पर पता चलेगी। तो यहाँ पर चला कर और दिखाइए कि यहाँ पर रिजल्ट कैसा आता है इसका कल्टीवेटर का।
बेटा ऐसे है, काम तो इसी प्रकार से होता है, कल्टीवेटर चलता है ऐसी मिट्टी में।
बिल्कुल हम्म
आपने बोल दिया इस मिट्टी में, तो हम आपको ताकत दिखाना चाहते हैं कि इस मिट्टी में भी कल्टीवेटर उसी प्रकार से काम करेगा जैसे उस मिट्टी में कर रहा है। बेटा घुमा के इस मिट्टी में लेके आइएगा।
बिल्कुल टर्बो, हाँ हाँ ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर कल्टीवेटर की हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, वहां पर हमने जो रोटावेटर वाली जगह पर देखा और ये देखिए पांच फालियों वाला यहाँ पर कल्टीवेटर है। और एक्चुअल में जो टर्बो की ताकत है वो यहीं पर बंजर टाइप की जो हार्ड सॉइल होती है उसमें पता चलती है कि एक्चुअल में ताकत कितनी है और अटैचमेंट का यहाँ पर सिस्टम कैसे दिया गया है।
वहां मैं आपको बेटे ये बताना चाहता हूँ, आमतौर पे पीछे कल्टीवेटर लगा दिया जाता है, इस प्रकार से लकीरें कूटते हैं जैसे सांप की लकीरें कूटनी होती है।
हम्म बिल्कुल
मिट्टी को अंदर से फाड़ना और सही तरीके से काम करना, इसी को कल्टीवेटर बोलते हैं और इसी को मशीन की पावर बोलते हैं।
बिल्कुल। तो ये देखिए अगर मैं आपको यहाँ पर गहराई दिखाता हूँ तो उसी प्रकार से यहाँ पर गहराई निकलकर सामने आती है। अच्छे प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हो। ये जो अटैचमेंट है इसको वक्खर बोलते हैं, महाराष्ट्र बिहार साइड में काफी चलती है। बिल्कुल खरपतवार को जड़ से निकाल कर फेंक देगा। इसके नीचे ब्लेड लगी हुई होती है तो इसके बाद में खरपतवार रहने का कोई चांस नहीं होता। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चल रहा है, लेकिन वहां पर भी क्या ये काम कर सकता है बगैर कल्टीवेटर के?
मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, यहाँ से कल्टीवेटर पहले निकाला, अब इसकी जड़ें बाहर करना बहुत ही जरूरी है। खरपतवार जो भी इसमें है तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ब्लेड लगा हुआ और ये जड़ों को बाहर करते हुए चले जा रहा है और एक भी जो जड़ है वो नीचे नहीं बचती, सारी की सारी जड़ें बाहर आ जाती हैं।
बिल्कुल
सही तरीका इसका काम करने का ये है, पहले कल्टीवेटर लगता है और उसके बाद ये वक्कर लग के जड़ें बाहर करता है।
बिल्कुल।
पर हम इस तरीके का भी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। अगर सीधी जमीन में हम इसे चलाकर खरपतवार को डायरेक्ट बाहर करना चाहते हैं तो ये डायरेक्ट भी बाहर कर सकता है। हमने बक्कर जो बनाया है वो इस प्रकार का आपको तैयार करके दिया।
तो ये देखिए कल्टीवेटर यहाँ पर हमने नहीं लगाया, फिर भी ये जो बक्खर है बिल्कुल खरपतवार को जड़ से एक बार भी निकाल कर फेंक रहा है। यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस इस प्रकार से यहाँ पर ब्लेड के द्वारा ये खरपतवार का सफाया करता हुआ चल रहा है।
कोई भी अटैचमेंट अगर power weeder के पीछे लगता है, अगर power weeder में ताकत है और अटैचमेंट सही है तो वो काम सही कार्य करेगी, नहीं तो वो कार्य नहीं करेगी, क्योंकि इसकी पावर होनी बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
अगर पावर सही है तो काम सही है।
पौने आठ एच पी की पावर के साथ में यहाँ पर इतना बड़ा जो है लेवलर आप देख सकते हो कितनी पावर लगती होगी इसको खींचने में, क्योंकि मिट्टी खींचता है तो पूरी पावर लगती है। ट्रैक्टर के पास में भी आपने देखा होगा, तो इतनी अच्छी प्रकार से यहाँ पर आप पाटा लगा सकते हो, मिट्टी को लेवल कर सकते हो।
बिना ताकत लगाए चार फीट का लेवलर पौने आठ की टर्बो इटालियन की मशीन पर ऐसे चल रहा है जैसे कि किसान भाई को जरा सी भी तकलीफ नहीं होगी और बड़े प्यार से इसको समतल करता जाए।
बिल्कुल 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 इंजन के ऊपर बिल्कुल भी लोड लेता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। पूरा पाटा लगाने के बावजूद यहाँ पर आप इसकी चौड़ाई भी देख सकते हो, काफी अच्छी पावर यहाँ पर निकल कर आती है जो टर्बो के साथ में। असली टर्बो की जो ताकत होती है वो यहीं से हमें देखने को मिलती है, जब अच्छी अटैचमेंट के साथ में पूरा जोड़ लगा कर देखते हैं तो।
ये है इस मशीन की असली पावर। पूरा जैसे ट्रैक्टर बड़ा खींच लेता है उसी प्रकार से ये इतना बड़ा मेड़ा भी इसे खींच के ले जाता है। यही है मशीन की असली ताकत, पौने आठ एच पी आर एक सौ ग्यारह डीलक्स मॉडल।
तो ये देखो लेवलर की तरह बिल्कुल जैसे ट्रैक्टर खींचता है ना वैसे का वैसे यहाँ पर पूरे का पूरा जो रेत का टिल्ला बना हुआ था उसको कैसे समतल कर दिया। फिलहाल गेहूं की बिजाई चल रही है, मकई की बिजाई होने वाली है और सब्जियों की बिजाई का भी ये सही समय है। तो power weeder के साथ में हमें सीड मशीन भी चाहिए, वो भी अच्छी क्वालिटी के साथ में जो प्रॉपर सीड डाले। तो भाई साहब सीड मशीन के बारे में थोड़ा सा अच्छे से और बताइए।
बेटा मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले सीड मशीन जो होती है वो उसके जैसे कि हमने गेहूं की बिजाई करनी है, साथ में हमने खाद डालना होता है जिसे हम डी ए पी बोलते हैं।
बिल्कुल।
हमने इसमें दो खाने दे रखे हैं, एक में गेहूं डाला है और एक में खाद डाला है।
बिल्कुल।
उसके बाद हमने यहाँ पे दोनों प्रकार के एडजस्टर दे रखे हैं। इस एडजस्टर से हम गेहूं के दानों को कम या ज्यादा कर सकते हैं और यहाँ से हम जो डी ए पी खाद है उसे भी ज्यादा और कम कर सकते हैं।
ठीक,
यहाँ पे गेहूं के दानों को कम नहीं ज्यादा करना। इसके बाद हमने मकई करना है, बाजरा करना है, सरसों करना है या किसी भी हमने सब्जी के बीज डालने हैं तो सब्जी के बीजों के लिए भी इस एडजस्टर को हम छोटा बड़ा कर सकते हैं और दाने छोटे बड़े गिर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे ये लगाई है तीन फाली।
जैसे कि अब गेहूं है तो गेहूं इतने ही अंतर की दूरी पे चलता है। अब इसे अगर हमने और अगर हमने मकई की हमने ये करना है तो मकई के लिए इस एडजस्टर के जो नट है इसको हम इधर करेंगे, इसको सेंटर में रखेंगे और इसको इधर करेंगे, तो मकई के लिए हमें ज़्यादा दूरी चाहिए, तो ये ज़्यादा दूरी भी करेगी।
बिल्कुल।
छह पाइप यहाँ पे लगी है, आपको एक एक दाना गिरता नजर आएगा, डी ए पी का भी और गेहूं का भी। चलाइए बेटा और दिखाइए मशीन को।
तो ये यहाँ पर बीज मशीन जो काम कर रही है, गेहूं की बिजाई और साथ साथ में डी ए पी डाल रही है। तो खाद के साथ में बीज यहाँ पर ये मशीन डाल रही है और अच्छी प्रकार से बिजाई करती हुई है कि एक दाना प्रॉपर तरीके से काम कर रही है। अच्छी क्वालिटी की मशीन है और पीछे से पट्टा भी यहाँ पर लगा रही है। तो आप देख सकते हो ट्रैक्टर के ऊपर जो है जो है power weeder के ऊपर, इंजन के ऊपर लोड नहीं है बिल्कुल भी। और ये देखिए प्रॉपर तरीके से पीछे आगे आगे बिजाई गेहूं की खाद की और पीछे पीछे पाटा लगाती हुई किस प्रकार से काम कर रही है मशीन आपके सामने। तो भाई साहब बस राजा भाई, आपने ये जो मशीन भी बना दी, इतने सारे कृषि यंत्र भी, ये क्या सिस्टम है, कितने अटैचमेंट आपने यहाँ पर लॉन्च कर दिए हैं?
देखिए बात ऐसी है, कंपनी बनी है किसानों के लिए है और किसान बने हैं कंपनी के लिए।
हम्म
अगर किसानों के लिए सही कृषि यंत्र नहीं देंगे, किसानों की पूरी तरीके से उनको पूरा जो पावर है वो नहीं देंगे, किसानों को जो पीछे की अटैचमेंट सही नहीं देंगे, तो इन मशीनों को क्या करेंगे। हमारी जो मशीनें हैं किसान भाई दिन रात इन्हें चलाएं, ये लोड नहीं लेंगी, ये थकेंगे ही नहीं, मेरा किसान भाई नहीं थकेगा, उनके बाजुओं में दर्द नहीं होगा, ये वाइब्रेशन नहीं करेगी। यही आर एक सौ ग्यारह डीलक्स मॉडल का कमाल है जो आपने साक्षात सामने देखा।
तो ये तो हमने यहाँ पर मशीन दिखाई, मशीन के साथ में इसकी पावर दिखाई, डेमो दिखाया, पूरी की पूरी अटैचमेंट हमने दिखाई। अगर हम बात करें मशीन जो रोटावेटर में कितना तेल लेती है, कितने तेल की खपत करेगी, इसका रेट क्या है, कहाँ तक फार्मर को आप पहुँचा सकते हैं, डिलीवरी का क्या सिस्टम है, तो ये बताइए थोड़ा सा इसके बारे में।
देखिए ये जो मशीन है इसमें जो इंजन लगा हुआ है आर एक सौ ग्यारह deluxe model turbo Italian series का लगा हुआ है। और उसके बाद मंगवाने का साधन बिल्कुल सिंपल है, नंबर दे रखे हैं, उन पे कॉल करें या व्हाट्सएप करें तो उनको पूरी जानकारी उपलब्ध करवा दी जाएगी। मात्र पाँच हजार रुपये कंपनी के अकाउंट में मेरे किसान भाई ने लगाने हैं बुकिंग के लिए। उसके बाद मशीन राज्य में पहुंच जाएगी। जब मशीन राज्य में पहुंच गई, बाकी का पैसा फिर उन्होंने डालना है, मशीन उसके बाद उनके घर पे पहुंच जाएगी।
तो ये तो बात हुई डिलीवरी की, कैसे ले सकते हैं। इसके अलावा मशीन की बाद में बेचने के बाद में भी हम बात करें, फार्मर के लिए ज़रूरी है कि इसकी वारंटी गारंटी क्या है।
बिल्कुल सही बात कही है आपने। अगर मशीन की कोई गारंटी या वारंटी नहीं रहेगी तो मशीन को किसान ने चला के फेंकना नहीं है। इस मशीन की पूरी एक साल की गारंटी रहेगी। कुछ भी टूट गया फूट गया किसी भी प्रकार से तो किसान ने सिर्फ हमें बिल की कॉपी और वो टूटे हुए सामान का फोटो भेजना है। वो सामान कंपनी से फ्री ऑफ कॉस्ट निकल के किसान के घर पे पहुंचेगा, ना ना सामान का ना डिलीवरी का कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा पूरे एक साल के लिए।
ठीक है, ये वारंटी की हमने बात करी तो इसका रेट ज़रूर बताएं फार्मर को कि इसका रेट क्या होगा।
आर एक सौ ग्यारह deluxe model turbo Italian series का जो रेट रहेगा, ये दो तरह का आता है, एक सेल्फ में और एक विदाउट सेल्फ में। कंपनी के अंदर से बनी हुई इस मशीन का सेल्फ के साथ जो रेट रहेगा वो साठ हजार रुपये रहेगा और बिना सेल्फ के जो रेट रहेगा वो अट्ठावन हजार रुपये रहेगा। साथ में दो रबड़ के बड़े टायर आएंगे, बत्तीस ब्लेड की चार फीट की रोटरी आएगी और साथ में दो अटैचमेंट है चार हजार की। कोई भी जो हम आपको पी डी एफ भेजेंगे उसमें से किसान भाई देख के ले सकता है। चार हजार की अटैचमेंट है वो मशीन के साथ में रहेंगी।
पंजाब में पहले भी मैंने आपको power weeder की काफ़ी वीडियो दी हैं, काफ़ी power weeder हमने देखे भी हैं, लेकिन आपके power weeder में अच्छा दम है जो कि हमने देखा, वास्तव में अच्छा प्रोडक्ट है आपका। तो आप इस रेट के ऊपर जो हमारे व्यूवर हैं क्या उनको डिस्काउंट दे सकते हैं? कितना डिस्काउंट आप दे सकते हैं इसके ऊपर?
देखिए, ये कंपनी है किसानों के लिए बनी है, किसानों के लिए काम करती है और हमारे साथ पूरी जिंदगी किसानों के लिए कार्य की है। आप हमारे पास पहली बार आए हैं, अब इन्हें नाराज आज तक देश के ना ही किसी किसान को ना ही यूट्यूबर को कभी निराश नहीं किया। जो हमारी मशीन are एक सौ ग्यारह टर्बो डीलक्स मॉडल की साठ हजार सेल्फ के साथ है वो छप्पन हजार रुपये में रहेगी और जो मशीन हमारी अठावन हजार में बिना सेल्फ के है वो चौवन हजार रुपये में रहेगी पूरे देश के मेरे किसान भाइयों के लिए।
ठीक है, तो किसान भाइयों यहाँ पर आपको जो है पूरा का पूरा चलाकर मशीन दिखाएंगे, बाद में आपको लेनी है पूरा देखकर मशीन खरीदें पूरी मशीन की जानकारी के साथ में, और वो भी एक अच्छे डिस्काउंट के साथ में आपको यहाँ पर मशीन मिलेगी। तो आपका प्लस पॉइंट है, अच्छी चीज़ के साथ में वो भी डिस्काउंट आपको मिलेगा। तो आपने किसानों को इतनी अहम जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।